भजन सहिता अध्याए 119 क्या ही धन्य हैं वे जो चाल के खरे हैं और यहुआ की व्यवस्ता पर चलते हैं। क्या ही धन्य हैं वे जो उसकी चितोनियों को मानते हैं और पुर्णमन से उसके पास आते हैं। फिर वे कुटिलता का काम नहीं करतें। वे उसके मारग में चलते हैं। तुने अपने उपदेश इसलिए दिये हैं कि वे यतन से माने जाएं। भला होता कि तेरी विधियों के मानने के लिए मेरा चाल चलन दुढ़ हो जाए। जब मैं तेरी सब आग्याओं के ओर चित लगाए रहूंगा, तब मेरी आशा न टूटेगी। जब मैं तेरे धर्ममै नियमों को सीखूंगा, तब तेरा धन्यवाद सीधे मन से करूंगा। मैं तेरी विधियों को मानूंगा, तु मुझे पूरी रिति से न तज, जबान अपनी चाल को किस उपाय से शुद्ध करे, तेरे वचन के अनुसार सावधान रहने से, मैं पूरे मन से तेरी खोज में लगा हूं, मुझे अपनी आग्याओं की बाट से भटकने न दे, मैंन मैं तेरे वचनों को अपने रधय में रख छोड़ा है, कि तेरे विरुद्ध पाप न करू, हे होवा परमेश्वर, तु धन्य है, मुझे अपनी विधिया सिखा, तेरे सब कह हुए नियोमों का वर्नन मैंने अपने मुख से कहा है, मैं तेरी चित्योनियों के मार्ग से, मा और मैं तेरे वचनों को न भोलूँगा, अपने दास का उपकार कर, मैं जिवित रहूँगा, और तेरे वचन पर चलता रहूँगा, मेरी आखे खोल दे, कि मैं तेरे व्यवस्ता की अदभुत बाते देखूं, मैं तो पृत्वी पर परदेशी हूं, अपनी आज्यों को तापित है, घुड़का है, वे तेरी आज्यों की बाट से भठके हुए है, मेरी नामधराई और अपमान दूर कर, क्योंकि मैं तेरी चितोनियों को पकड़े हूं, फिर हाकिम बैठे हुए, आपस में मेरे विरुद दबाते करते थे, परंतु तेरा दास तेरी विदियों पर ध्यान करता था, फिर तेरी चितोनिया मेरे सुखमुल और मेरे मंत्री है, तू अपने वच्चन के अनुसार मुझको जिला, मैंने अपनी चाल चलन का तुझसे वर्नन किया है, और तूने मेरी बात मान ली है, तू मुझको अपनी विदिया सिखा, अपने उपदेशों का मार्ग मुझे बता, तब मैं तेरे आश्चर कर्मों पर ध्यान करूँगा, मेरा जीव उदासी के मारे गल चला है, तू अपने वच्चन के अनुसार मुझे संभाल, मुझको जूट के मार्ग से दूर कर, और करुना करके अपनी विवस्ता मुझे दे, मैंने सच्चाई क मार्ग चून लिया है, तेरे नियमों की ओर मैं चित लगाया रहता हूँ, मैं तेरी चितोनियों के लवलीन हूँ, हे होवा, मेरी आशा न तोड, जब तू मेरा हियाव बढ़ाएगा, तब मैं तेरी आज्याव के मार्ग में दवडूँगा, हे होवा, मुझे अपनी विध बढ़ाएगा, अपनी आज्याव के पथ में मुझे को चला, क्योंकि मैं उसी से प्रसन्न हूँ, मेरे मन को लोब की ओर नहीं बढ़ा, अपनी चितोनियों ही की ओर फेर दे, मेरी आखों को व्यर्थव स्थों की ओर से फेर दे, तू अपने मार्ग में मुझे जिला, तेरा नियम उत्तम है। देख, मैं तेरे उपदेशों का अभिलाशी हूँ। अपने धर्मे के कारण मुझ को जिला। है होवा, तेरी करुणा और तेरा किया हुव धार, तेरे वचन के अनुसार मुझ को भी मिले। तब मैं अपनी नाम धराई करने वालों को कुछ उत्तर दे सकू क्योंकि मेरा भरोसा तेरे वचन पर है. मुझे अपने सप्ते वचन कहने से न रोक। क्योंकि मेरी आशा तेरे नियमो पर है。 तब मैं तेरी व्यवस्ता पर लगातार सदा सर्वदा चलता रहूँगा। और मैं चवडे स्थान में चला फिरा करूँगा, क्योंकि मैंने तेरे उपदेशों की सूधी रखी है, और मैं तेरी चितोनियों की चर्चा राजाओं के सामने भी करूँगा, और संकोच न करूँगा, और मैं तेरी आज्याओं के कारण सुखी हूँगा, क्योंकि मैं उन्स को दिया है, उसे स्मरण कर, क्योंकि तुने मुझे आशा तो दी है, मेरे दुख में मुझे शान्थी उसी में हुई है, क्योंकि तेरे वचन के द्वारा मैंने जीवन पाया है, अभिमानियोंने मुझे अत्यनत ठट्टे में उड़ाया है, मैं तेरी व्यवस्ता से नहीं हटा हे यहोवा, मैंने तेरे प्राचे नियमों को स्मरन करके शांती पाई है, जो दुष्ट तेरी व्यवस्ता को छोड़े हुए है, उनके कारण मैं संताप से जलता हूँ, जहां मैं परदेशी होकर रहता हूँ, वहां तेरी विधिया मेरे गीद गाने का विशय बनी है, हे पुदेशों को पकड़े हुए था, यहोवा, मेरा भाग है, मैंने तेरे वचनों के अनुसार चलने का निश्चे किया है, मैंने पुरे मन से तुझे मनाया है, इसलिए अपने वचन के अनुसार मुझ पर अनुग्रह कर, मैंने अपनी चाल चलन को सोचा, और तेरी चितोनि मैं ने तेरी आज्याओं के मानने में विलंब नहीं फूर्ती की है। मैं ने दुष्टों की रस्यों से बंद गया हूं। मैं तेरी विवस्ता को नहीं भूला। तेरे धर्ममे नियमों के कारण मैं आधिरात को तेरा धन्यवात करने को उठूंगा। जितने तेरा भय मानते और तेरे उपदेशों पर चलते हैं, उनका मैं संगी हूँ। हे यहोवा, तेरी करुणा पूत्वि में भरी हुई है। तु मुझे अपनी विधिया सिखा। हे यहोवा, तुने अपने वचन के अनुसार अपने दास से संग भलाई की है। मुझे भली विवेक शक्ति और ज्यान दे, क्योंकि मैंने तेरी आज्याओं का विश्वास किया है। उससे पहले कि मैं दुखित हुआ, मैं भटकता था। परन्तु अब मैं तेरे वचनों को मानता हूँ। तु भला है और भला करता भी है, मुझे अपनी विधिया सिखा। अभिमानि परन्तु मैं तेरे विरुद्ध जूट बात गड़ी है, परन्तु मैं तेरे उपदेशों को पूरे मन से पकड़े रहूँगा। उनका मान मोटा हो गया है, परन्तु मैं तेरे विवस्ता के कारण सुखी हूँ। मुझे जो दुख्ख हुआ, वह मेरे लिए भला ही हुआ ह जिससे मैं तेरी विधियों को सीख सकू। तेरी दिवहुई विवस्ता मेरे लिए हजारों रूपयों और मोहरों से भी उत्तम है। तेरे हाथों से मैं बनाया और रचा गया हूँ। मुझे समझ दे कि मैं तेरी आज्याओं को सीखू। तेरे डर्वईये मुझे देखकर आनंदित होंगे क्योंकि मैंने तेरे वचन पर आशा लगा रहे है। हे यहवा परमिश्वर मैं जान गया कि तेरे नियम धर्म में है और तुने अपनी सच्चाई के अनुसार मुझे दुख दिया है। मुझे अपनी करुना से शान्ति दे क्योंकि तुने अपने दास को ऐ ऐसा ही वचन दिया है। तेरी दया मुझ पर हो। तब मैं जीवित रहूँगा क्योंकि मैं तेरी विवस्ता से सुखी हूँ। अभिमानियों की आशा तूटे क्योंकि उन्होंने मुझे जूट के द्वारा गिरा दिया है। परन्तु मैं तेरे उपदेशों पर ध्यान जो तेरा भैमानते है वहां मेरी और फिरे। तब वे तेरी चितोनियों को समझ लेंगे। मेरा मान तेरी विधियों के मानने में सिद्ध हो। ऐसा नहों कि मुझे लज्जित होना पड़े। मेरा प्रान तेरे उध्धार के लिए बेचन है। परन्तु मुझे तेरे वचन पर आशा रहती है, मेरी आखें तेरे वचन के पूरे होने की बाट जो होते जो होते रह गई है, और मैं कहता हूँ कि तु मुझे कब शांती देगा, क्योंकि मैं धुए में की कुप्पी के समान हो गया हूँ, तो भी तेरे विधियों को नहीं भूला, तेरे दास के कितने दि अब देगा, अभिमानी जो तेरे विवस्ता के अनुसार नहीं चलते, उन्होंने मेरे लिए गड़े खोदे है, तेरी सबाग्याए विश्वास योग्य है, वे लोग जूट बोलते हुए मेरे पीछे पड़े है, तु मेरी साहयता कर, वे मुझको पूत्विपर से मिटा ड जालने ही पर थे, परन्तु मैंने तेरों पूदेशों को नहीं चोड़ा, अपनी करुणा के अनुसार मुझको जिला, तब मैं तेरी दी हुई चितुनियों को मानूंगा, हे होवा, तेरा वचन आकाश में सदातक स्थिर रहता है, तेरी सच्चाए पीढ़ी से पीढ़ी त तक बनी रहती है, तुने पृत्वी को स्थिर किया, इसलिए वह बनी है, वे आज के दिन तक तेरे नियमों के अनुसार ठहरे है, क्योंकि सारे पृत्वी तेरे अधीन है, यदि मैं तेरी व्यवस्ता से सुखीन न होता, तो मैं दुख के समय नाश हो जाता, मैं तेरे उप पोदेशों की सुधी रखता हूँ, दुष्ट मेरा नाश करने के लिए मेरी घात में लगे रहते है, मैं तेरी चितोनियों पर ध्यान करता हूँ, जितनी बाते पूरी जान पड़ती है, उन सबको तो मैंने अधुरी पाया है, परंतु तेरी आज्या का विस्तार बड़ा ह अहा, मैं तेरी विवस्ता में कैसी प्रीती रखता हूँ, दिन भर मेरा ध्यान उसी पर लगा रहता है, तो अपनी आज्याव के द्वारा मुझे अपने शत्रों से अधिक बुद्धिमान करता है, क्योंकि वे सदा मेरे मन में रहती है, मैं अपने सब शिक्षकों से भी मैं अपने पाओं को हर एक बुरे रास्ते से रोक रखा है, जिससे मैं तेरे वचन के नुसार चलू, मैं तेरे नियोंवों से नहीं हटा, क्योंकि तु ही ने मुझे शिक्षा दी है, तेरे वचन मुझको कैसे मीठे लगते है, वे मेरे मुह में मधु से भी मीठे होते है, तेरे उपदेशों के कारण मैं समझदार हो जाता हूँ, इसलिए मैं सब मिठ्यमारगों से पैर रखता हूँ, तेरा वचन मेरे पाओं के लिए दीपक और मेरे मारगे के लिए उज्याला है, मैंने शपत खाई और ठाना भी है कि मैं तेरे धर्म में नियों के अनुसार चल तेरे नियमों को मुझे सिखा, मेरा प्रान निरंतर मेरी हतेली पर रहता है, तो भी मैं तेरी विवस्ता को भूल नहीं गया, दुष्टों ने मेरे लिए फंदा लगाया है, परनतु मैं तेरे उपदेशों के मारग से नहीं भटका, मैंने तेरी चितोनियों को सदा के क्योंकि वे मेरे रधह के हर्ष का कारण है। मैंने अपने मन को इस बात पर लगाया है कि अंतर तक तेरी विध्यों पर सदा चलता रहूं। कि मैं जीवित रहूं और मेरी आशा को न तूर मुझे थाम रख तब मैं बचा रहूंगा और निरंतर तेरी विध्यों की ओर चित्त लगाया रहूंगा। और मैं तेरे नियमों से डरता हूँ। मैंने तो नयाय और धर्म का काम किया है। तू मुझे अंधेर करने वालों के हाथ में न छोड़। अपने दास की भलाई के लिए जामीन हो ताकि अभिमानी मुझे पर अंधेर न करने पाए। मेरी आखे तुझसे उद्धार पाने की और तेरे धर्म मैं वचन की पूरे होने की बाट जो होते जो होते रह गई है। अपने दास की संग, अपने करोना की अनुसार बरताव कर और अपनी विधिया मुझे सिखा। मैं तेरा दास हो। तु मुझे समझ दे कि मैं तेरी चुतिनियों को समझू। वह समय आया है कि यहोवा काम करे क्योंकि लोगों ने तेरी विवस्ता को तोड़ दिया है। इस क कारण मैं तेरे सब उपोदेशों को सब विश्यों में ठीक जानता हूँ और सब मिध्या मारगों से बैर रखता हूँ। तेरी चितोनिया अनूप है। इस कारण मैं उन्हें अपने जी से पकड़े हुए हूँ। तेरी बातों की खुलने से प्रकाश होता है। उससे भोले लोग समझ प्राप्त करते हैं। मैं मुहो खोल कर हापने लगा, क्योंकि मैं तेरी आज्याओं का प्यासा था। जैसी तेरी रीती अपने नाम की प्रिती रखने वालों से है, वैसे ही मेरे और भी फिर कर मुझ पर अनूरह कर। मैं पैरों को अपने वचन के मारग पर स्थ प्रकाश चमका दे और अपनी विधिया मुझे सिखा। मेरी आखो से जल की धरा बहिती रहती है, क्योंकि लोग तेरी विवस्ता को नहीं मानते। हे यहवा, तु धर्मी है और तेरे नियम सीधे है। तुने अपनी चितोनियों को धर्म और पूरी सत्यता से कहा है। मैं त ताने वाले तेरे वचनों को भूल गये है। तेरा वचन पूरी रिती से ताया हुआ है। इसलिए तेरा दास उसमें पृती रखता है। मैं छोटा और तुच्छ हूँ। मैं तेरे उपदेशों को भूल नहीं गया। तेरा धर्म सदा का धर्म है। और तेरी व्यवस्ता स मैं संकट और सकेती में फसा हूँ, मैं तेरी आज्याओं से सुखी हूँ, तेरी चितोनिया सदाधर्म मैं है, तु मुझको समझ दे, कि मैं जीवित रहूँ, मैंने सारे मन से प्रार्थना की है, हे होवा, मेरी सुन लेना, मैं तेरी विधियों को पकड़े रहूँगा, मैंने तुझसे प्रार्थना की है, तु मेरा उद्धार कर, और मैं तेरी चितोनियों को माना करूंगा, मैंने पहफटने से पहले दोहाई दी, मेरी आशा तेरे वचनों पर थी, मेरी आखे रात के एक-एक पहर से पहले खुल गई, कि मैं तेरे वचन पर ध्यान करू, अपनी अनुसार मुझे जीवित कर, जो दुष्टता से धुन लगाते है, वे निकटा गए है, वे तेरी व्यवस्ता से दूर पड़े है, हे होवा, तु निकट है, और तेरी सब आग्याय सत्य है, बहुत काल से मैं तेरी चितोनियों को जानता हूं, कि तुने उनकी नेव सदा के लिए डाली है, मेरे दुख को देखकर मुझे छुडा ले, क्योंकि मैं तेरी व्यवस्ता को भूल नहीं गया, मेरा मुकदमा लड़, और मुझे छुडा ले, अपने वचन के अनुसार मुझे को जिला, दुष्टों को उद्धार मिलना कठीन है, क्योंकि वे तेरी विधि से नहीं हटा, मैं विश्वास घातियों को देखकर उदास हुआ, क्योंकि वे तेरे वचन को नहीं मानते, देख कि मैं तेरे नियमों से कैसे प्रिती रखता हूँ, हे हुआ, अपनी करुना के अनुसार मुझे को जिला, तेरा सारा वचन सत्य ही है, और तेरा एक-एक धर्म मैं नियम सदाकाल तक अटल है, हाकिम, व्यर्थ मेरे पीछे पड़े होते है, परन्तु मेरा रधय तेरे वचनों से भै करता है, जैसा कोई बड़ी लुट पाकर हर्शित होता है, वैसे ही मैं तेरे वचन की कारण हर्शित होता हूँ, जूट से तो मैं बैर और गुरुना क करता हूँ, परन्तु तेरी व्यवस्ता से प्रिती रखता हूँ, तेरे धर्ममय नियमों के कारण मैं प्रती दिन साथ बार तेरी स्तूति करता हूँ, तेरी व्यवस्ता से प्रिती रखने वालों को पड़ी शांती होती है, और उनको कुछ ठोकर नहीं लगती, हे होवा, मै मैं तुझसे उद्धार पाने की आशा रखता हूँ, मैं तेरी आज्याओं पर चलता आया हूँ, मैं तेरी चितोनियों को भी जी से मानता हूँ, और उनसे बहुत प्रीती रखता आया हूँ, मैं तेरे उपदेशों को और चितोनियों को मानता आया हूँ, क्योंकि मेरी सारी चाल चलन तेरे सन्मूख प्रगठ है। क्योंकि मैंने तेरे उपदेशों को अपनाया है। हे होवा, मैं तुझ से उद्धार पाने की अभिलाशा करता हूं। मैं तेरे व्यवस्ता से सुखी हूं। मुझी जिला और मैं तेरे स्तूति करूँगा। तेरे नियमों से मेरी साहयता हूँ। मैं खोई हुई भेड मैं भटका हूँ, तु अपने दास को ढूंड ले, क्योंकि मैं आज्याओं को भूल नहीं गया.